नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको अपने इस वीडियो में बताने वाला हूँ एक और औषधि के बारे में। ये जो आप तालाब में, पूरे तालाब में लगी हुई औषधि देख रहे हैं, इस औषधि का नाम है कमल गट्ठा। इसको नील कमल या नीलोत्पल बोला जाता है और आज मैं इसी औषधि के बारे में बताने वाला हूँ आपको। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, उसके बाद बेल आइकन दबा करके ऑल नोटिफिकेशन सेट कर लें। प्राचीन समय में हमारे दादा परदादा इसे पत्तल बनाते थे इनके पत्तों की, और इस पर ही भोजन खाया करते थे। भंडारा जब होता था तो इस पर भोजन करते थे। लेकिन आजकल जो पॉलीथीन का उपयोग होता है तो उससे हमारे पशुओं की, हमारे पर्यावरण की बहुत क्षति होती है। अगर आप आजकल भी इसे, इस पत्तों का पत्तल और दोना बना करके प्रयोग करें तो ये हमारे वातावरण को बहुत अच्छी तरीक़ा से रक्षा करेगा और हमारे पशुओं को भी ये हानि नहीं पहुंचाएगा, क्योंकि पशु जब इनको खाएंगे तो उनकी मौत नहीं होगी। तो ये जो आप बड़े-बड़े इसके आकार के पत्ते देख रहे हैं, इन पत्तों को तोड़ करके जो दोना और पत्तल बनाया जाता था प्राचीन समय में। तो चलिए मैं बात करूंगा जो आप ये पत्ते देख रहे हैं, इन पत्तों और इन जड़ों और इसे के फलों के बारे में। ये एक बहुत ही अच्छी औषधि है। तो ये आप जो पत्ता देख रहे हैं, इसको आप तोड़िए और तोड़ करके आप इसको अपने घर ले जाइए और कूट पीस करके आप इसका स्वरस निकालिए। अगर वह स्वरस आप गाढ़ा गाढ़ा जो स्वरस निकले, अगर वह स्वरस आप सेवन करते हैं तो आपके शरीर में जो बुखार की कमी, जो बुखार आ चुका है, उस बुखार को दूर कर देगा। और ये इसके पुष्प देख रहे हैं, अभी ये जब पूरे का पूरा खिलेगा तो बहुत सुंदर लगता है। ये कमल गट्ठा का पुष्प है, ये कमल की भांति खिलता है, ये कमल है एक किस्म का। तो ये है इसका प्रयोग। अब मैं बताऊं इसके बीज जो हैं, तो बीजों का जो आप उसका एक छतरी नुमा एक फल लगता है, उसमें कई प्रकार के बीज होते हैं। तो वो बीज जो होते हैं कमल गट्ठा, तो ये बीज पूजा से लेकर के मंत्र जाप की माला तक में प्रयोग की जाती हैं। इनके बीजों की और इनके जड़ों की, जो इसकी जड़ कमल ककड़ी के नाम से विख्यात हैं और इसके बीज, इसमें बीज निकलते हैं। इन बीजों की सब्जी बनाई जाती है। वो सब्जी बहुत स्वादिष्ट लगती है, बहुत ही अच्छी लगती है और इसकी जड़ों की सब्जी भी बनाई जाती है जो कमल ककड़ी के नाम से प्रसिद्ध है। तो ये आपके जो है प्रदर और प्रमेह जैसी बीमारियों को दूर करता है, आपके शरीर में अष्ट धातुओं की पूर्ति करता है, आपका वजन बढ़ा देता है, आपको दुबले पतले शरीर है तो आपका हष्ट-पुष्ट कर देता है, खाया पिया नहीं लगता है तो उसमें ये लाभकारी है, शरीर या दर्द बदन दर्द करता है तो उसमें ये लाभकारी है। आप इसके बीजों की सब्जी बना करके प्रयोग करें और इसकी जड़ का जो कमल ककड़ी के नाम से है उसकी भी सब्जी बनाएं। ये बहुत ही दिव्य और बहुत ही चमत्कारी है, आप इसका उपयोग ज़रूर करें। ये एड़ी से लेकर के चोटी तक के जितने भी रोग हैं उन सभी रोगों को नष्ट करने वाली है ये कमल ककड़ी। आप इसकी जब सब्जी खाएं तो पानी ज़्यादा पिएं, क्योंकि ये थोड़ा गरिष्ठ होता है। अगर पानी की मात्रा कम होगी तो ये कब्जियत उत्पन्न कर सकता है और इससे कोई हानि नहीं। तो आप इस औषधि का प्रयोग ज़रूर करें और लाभ उठाएं। इससे बात रोग, श्वास रोग, खांसी, अस्थमा जैसी बीमारी, सिर दर्द, बदन दर्द और चर्म रोग इत्यादि सभी प्रकार की व्याधियाँ दूर हो जाती हैं। तो हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।